हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल पे आप सबी का बहुत बहुत स्वागत है तो यह देखिए आज मैंने कितना ही कुपसूरत साई डोर्मेट बनाया है इसे आज मैंने बहुत आसान तरीगी से बना लिया है बहुत जल्दी बनकर त्यार हो गया है इसे बनाना भूत यादा आसान है वेशवड़ी हुई साडियों से बनाया है जैसे मैंने यह आप चार कलर यूज किये हैं आप तीन दो कलर भी यूज कर सकते हैं तो चलिए इस डोर मेट को बनाना सुरू करते हैं बिलकुर रंगोली के जैसा लग रहा है तो आज हम इस तरह क इस तरह कि कली बनाकर हम डोर मैट बनाएंगे तो मैं बना लेती हूं तो इसके लिए सबसे पहले हमने यह चाप ले ले ली हैं जाड़ी में से यह देखे कि इतनी चौड़ी चौड़ी कटकी है तो अब हम लेंगे सलाई तो सबसे पहले हम फंदे डालेंगे तो इसमें हम टोटल बारे फंदे डालेंगे तो यह देखिए टोटल हमने यहां पर बारे फंदे इसमें डाली है एक नौट लगाया है और वाकी के यह फंदे डाल लिए हैं 11 हमारे टोटल बारे फंद हो गए अब हम मिसिस भून लेंगे तो यहां पर हम जो बुनेंगे वो हम उल्टी सलाई बुनेंगे यह देखिए इस तरीके से हैं जब हम पायदान मराते हैं तो इसके लिए हम थोड़ी मोटी सलाई लेते हैं तो मैंने यहां पर बारे नमर यानिकि इस नौ नमर की सलाई लिए हैं नौ आट साथ किसी भी नमर की आप ले सकते हैं तो इस तरह से उल्टे उल्टे हम यह फंदे बुन लेंगे तो देखिए यहां पर मैंने सारे फंदे बुन लिए हैं अब हम इनको नीचे की साइड में बुन कर ले कर जाएंगे अब हमारे यह दो फंदे बच के हैं तो इनको नहीं बुनना है इस तरह के से टर्म कर लेंगे अब दो फंदों को हमने छोड़ दिया है इसी तरह के से हम दोदो करते हुए इसमें फंदे छोड़ेंगे तो अब हम इससे उपर की साइड में बुल लेते हैं तो है कि टो एक्स्ट्राइक दिख रहे हैं से हम कट कर देंगे जो नॉट लाएघा था उसे आप हमने इसमें दो फंदे चोड़े फिर से हम यहां पर बुन कर लेकर आएंगे फिर से दो बंदे चोड़ेंगे इसली तरीके से हम ऐसमें फंदे छोड़ने थो पहले हमने यह दो छोड़ें, अब मिन्म धौन और देते हैं, यहां से टन कर लेएं, अब हम फीचा-अच फंद यहां देते हैं। और बागी के फंदा को हमें इस तरीके से बुल लेना है तो यह देखिए अलग से दिख रहे हैं कि हमने यह दो छोड़ेते पहले फिर यह दो छोड़े हैं इसी तरीके से हम इन सभी को छोड़ लेते हैं दो-दो करते हुए तो अब हम इन दोना को छोड़ देते हैं इन दो को वह यहां से टन कर लेते हैं तो यह देखिए मैंने इसमें दो-दो करते हुए सारे फंदे छोड़ लिए हैं तो दिखिए यह दो छोड़े फिर यह दो छोड़े पहले ही मैंने यहां पर दो छोड़े यह फिर यह दो फिर यह दो फिर यह दो इस तरीके से मैंने यहां पर 12 फंदे इस तरीके से दो दो कर्टे को छोड़ लिए हैं अब हम इन सभी फंदों को एक ही सलाई में बोल लेते ह अब हमें यहां पर कोई फंदा नहीं चोड़ना है सिर्फ एक सलाई में इनको सभी को तार लेंगे जिस तरह से मेरी श्टैप खतम हो गई है अगर आपकी खतम हो जाए तो आपको क्या करना है इस तरह के से श्टैप को लेना है झाल फ्टैप खतम हो गई हाए उसे लेना है और इसके अंदर हमें दूसरी श्टैप को इस तरीके से कर लेना है अब हम इसे बुल लेंगे ना तो हमने यहां पर कोई गाट लगाई है ना कुछ लगाया और यह देखिए हमारी स्टैप में जोड़ गई है तो यह देखिए, मैंने सभी फंदों को एक ही में बुल लिया है, तो यह हमारी एक कली बनका त्यार हो गई है, इसी तरीके कि हमें पांच कलियां बनानी है, तीन रेड से बनानी है, और दो गरीन से बनानी है, अब हम नीचे की साथ से फिर से इसमें दूसर कलर लगाएंगे, क्योंकि आप हमें दूसरे कलर से बनानी है, तो यहाँ पर इस तरीके से, तो यह अलग से दिखेगा, इसलिए हम इसे भी इसी के अंदर ले लेते हैं, तो यह देखिए, एक सलाई में मैंने सभी फंदों को पुल लिया है, तो अब हम यहाँ पर नीचे की साथ में बनेंगे, और दो दो करते हुए, इसमें फंदे छोड़ लेंगे, तो यह देखिए, दो फंदे बच गए हैं, तो अब हम यहाँ से टर्न कर लेंगे, और इसलिए को इसी तरीके से दो-दो करते हुए हम छोड़ लेंगे, तो यह देखिए, पहले हमने यह कली बनाई, आप हम इसे बना रहे हैं, फिर इसको बनाएंगे, फिर इसको फिर इसको फिर इहाँ पर इसे, तो पहले मैं इसे यहाँ तक बना लेती हूँ, यह देखिए, हम पहले जो पाट बना रहे हैं, वो इतना बना रहे हैं, तो इसे म तो अब हम दो दो करते हुए इन फंदा को छोड़ते जाएंगे और यहां पर हम टोटल पांच कलियां बना कर तियार कर लेंगे इसी तरीके से हमें करना है इस पर कुछ नहीं है तो यह हमारा हाफ सरकल बनेगा तो यह देखिए अब हमने इए 2 चोड़े है इन 2 को छोड़ा है अब हम यहाप बन कर लाएंगे फिर इंदो को छोड़ेंगे फिर इन 2 को फिर इसी तरीके से हम सभी फंदां को छोड़ते वह से बना लेते हैं कि आप घुन तो पैसिन या प्मारी ज़्नों परेंगे तो फंडे बना हैं इस तरीके से हमारी बढ़ने के लिए यहां से हम फंडे यहां परर हैं उतनी ही फंदे हम इसमें भरेंगे हमने यहां पर 12 फंदे भड़ लिये हैं यहां तक हमारे फंदे थे तो हमारे टोटलिस में 24 फंदे हो गए हैं तो अब हम इन सबी फंदों को एक ही सलाई में बुन लेते हैं तो यहां तक मैंने इसे बूल लिया है तो अब हम एक सलाई और फिर लेते हैं उसके बाद हम इसमें से फंदे घटाएंगे तो हम यहां पर एक सलाई और फिर लेंगे जिस इसे इसमें एक रो बन जाएगी तो यहां पर मैंने एक रो बना ली है यह इस फंदे के अलावा इस फंदे के अलावा एक रो हमारी बन गई है तो अब हम यहां पर इसमें सलाई फेड़ेंगे हमारी जाएगे तो इस साइट से घटाना है और इस साइट से भी गटाना है तो यह देखिए फंदे घटाने के लिए हम दो फंदे लेंगे दो का एक कर देंगे इस तरीके से आप हम जो फंदे हैं उनकोven के त्यों humor लेंगे तो यह देखिए इस साथ से तो हमने एक फंदा घटा लिया है अब हम इस साथ से घटाएंगे तो यहाँ फिर से दो का एक करेंगे जब हम पहला फंदा बढ़ा यानि के बुनते हैं उसी में हमें दो का एक करना है और बाकी के जो फंदे होते हैं उनको यहाँ के त्योंबर लेना है तो यह दिखिए यहाँ पर मैंने इस साथ में इस से बढ़ा है पूरा यह तक तो इसमें हमारी दो रोड़ बन गई हैं यह देखिए वञट रहे और तो अलग से देख रही हैं वह रोड़ यह दिखिए अब हम इसमें दूसरा कलरश चेंज करने के लिए हम फिर से यहाँ पर क्योंकि हमें यहां से फंदे गट अने हैं तो उल्टी सब्सक्राइब को इस तरीके से रखेंगे जो हमारी दूसरी सब्सक्राइब यहां से हमने एक फन्दा यहां पर गठा लिया है आप हम इस साइट से घटाएंगे इस तरीके से बना का त्यार करेंगे तो दो रों हम यानि कि चार सलाइं हम एक कलर से फीड़ेंगे और चार फिर एक कलर से और बागी के सारे फणों को हमों योंके त्यंबन लेना है जिससे हमारी एक कली बन कर त्यार हो जाएगी तो मैं इसी तरीके से बना लेती हूँ दो का एक करते हुए दोनों साइफ से यह देखिए हमें इस तरीके की बनानी है donc अभी हम इस यहांपर चल रहे हैं तो यह वाली कलीली यानि की यह वाली रोवन नहीं है हमारी तो एक-एक करते हुए जब हम कटाते हैं तो इस तरीके से कली आती है इसी तरीके से हमें बनानी है चार सलाईयां पहले हमने इस कलर से फेड़ी तो हमारी दो रो बन गई फिर चार सलाईयां हमने इस कलर से फेड़ी तो हमारी दो रो बन गई इसी तरीके से हमने इसे पूरा बना का त्यार कर लिया है इसी तरीके से मैं इसे बना लिती हूं कि देखिए मैंने टक बना लिया है अब जो भी फंदे हैं उनको हम इसी तो यह देखिए यहाँ तक सारी पंद्ध वहीं बुल लिए हैं जो शडाएप एक फंदा पच गया है तो इसके अंदर से हम जो स्ट्राइप इस तरीकेसे निकाल देंगे उसे खीच देंगे तो यह हमारा यहाँ पाश्ट हो जाएगा तो यहां कि अच्छे से इसे हम कट कर स्ट्रस्राइब कर दिया है न है टो तरफय से दो कलिया और बनाने हैं जानी जानी रेड है कि यद नहीं ये कह वाद या JUL नहीं नहीं बनाने हैं तो दो खरी नक्रीच्प बना चाहिए यह इस खरीड़ और ना लेडल अवे यहा जेल सकते हैं तो यह देखिए यहां पर ऐसे सेल लिया है तो यह कितना प्यारा लग रहा है इसी तरीके से मैंने मैंने चारकलियों को सेल लिया है यह देखिए तो बहुत ही प्यारा लग रहा है इसी तरीके से आप बड़ा भी बना सकती है मैंने यहां पर मेडियम सेच का बनाया हुआ है और बहुत ही प्यारा सा हमारा यह दोर्मेट बनकर त्यार हो किया है जो देखने में काफी यादा खुबसूरत लग रहा है तो आपने देखा होगा इस दोर्मेट को बनाना कितना आसान है बहुत आसान चरीके से बनाकर त्यार कर लिया है तो अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और सेयर करें फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइबाई